नमस्कार विध्यारतियों, हम पढ़ने हैं M.A. फाइनल में उत्तर राम चरेतम और यह जो उत्तर राम चरेतम है विध्यारतियों, यह हमारे M.A. फाइनल के दुतिये प्रसन की फुस्तक है, दुतिये प्रसन पत्र जिसका नाम नाटक इवम नाटे सास्त है, उसकी फुस्तक इसमें जब आप देखोगे तो क्या होता है जब आप नाटक और नाटे सास्त्र देखोगे तो 49 चासमा इसे लोग्हें विद्धारती होई और क्या कहता है इसमें भगवान राम का कथन है विद्धारतियो और भगवान राम क्या कहते हैं इसका बढ़न करते हुए कभी कहता है देखिए कि बिश्रम बात बिश्रम बात कहते हैं बिश्वास से उरसी माने हिर्दय पर निपत्य यानि पढ़ करके इर्दय का सहरा ले करके जात निद्राम जिसने निद्रा को प्राप्त किया है क्या कहते हैं बिश्रम बात यानि बिश्वास से उरसी हिर्दय पर निपत्य सो करके जातने द्राम जिसने नीद को प्राप्त किया है अर्थात जो मेरे हिर्दे पर सू करके नीद को प्राप्त करती है ऐसी क्या कहा कि विस्त्रमबाद उरसी निपत जातने द्राम विस्त्रमबाद के कारण से जिसने हिर्दे पर उरस केते हैं हिर्दय पर सो करके हिर्दय का सहारा लेकर के जिसने निद्रा को प्राप्त किया है ऐसी और फिर उनमुच्य प्रिय ग्रहिनिम उनमुच्य यानि मुक्त करके प्रिय ग्रहिनिम ग्रहस लक्षमिम कि यानि जो प्रिय ग्रहिनी है और जो घर की लच्छमी है ऐसी क्या कहा कि जो प्रिय पत्नी है और जो घर की लच्छमी है ऐसी को उनमुच्छ अलग करके क्या कहा उनमुच्छ अलग करके प्रिय ग्रहनी जो प्रिय ग्रहनी है ग्रहस लच्छमी और जो घर की लच्छमी है ऐसी उसको दूर करके आतंका इस्पुरित का तात्पर होता है इस्पुरण करता हुआ और आतंका कहते हैं उद्वेक से तो उद्वेक से इस्पुरण करता हुआ कठोर गर्व गुर्वी जो कठोर गर्व के कारण जो गुर्वी थी भारी थी क्रब्या दब्यो बलिम एव क्रब्या दब्यो कहते हैं जंगली जानवरों के लिए हिंसक जानवरों के लिए क्रब्या दब्यो यानि हिंसक जानवरों क के लिए बलीम इव बली के समान दारुणह चिपामी मैं जो दारुण हूँ मैं जो कठोर हिर्देवाला हूँ उसको जंगली जारवरों के सामने फैक रहा हूँ क्या कहते हैं देखिए कि विश्वास के कारण बक्षिस्तल पर पढ़कर उत्पन निद्रावाली उद्वेक के कारण फढ़कते हुए पूर्ण गर्व के कारण भार से बोजल घर की लच्वी पिरिय पत्नी को अपने सरीर से बल पूर्वक छुड़ा कर हिंसक जानवरों के लिए बोजन रूपी उपहार के समान फैक रहा हूँ क्या कहते हैं भागवान सरीराम का कथने विद्विद्यारतियों कि बिस्वास के कारण से जो हिर्दे पर लेट करके जिसने नीद को प्राप्त किया है उनमुच उसको छुड़ा करके प्रिय ग्रहिनी जो प्रिय ग्रहिनी है ग्रह से लच्षिम और जो घर की लक्षिमी है और आतंक इस्पुरत कठोर गर्व गुर्वी जो उद्विक के कारण से और जो कठोर गर्व है उसके इस्पुरन से और उस गर्व के भार से जो भारी है क्रव्यादव्यो यानि जो जंगली जानवर होते हैं जो हिंसक जानवर होते हैं उनके लिए बली में जैसे उसके लि मैं जो कठोर हिर्दे वाला हूं मैं उसको फैक रहा हूं भगवान सरी राम जब उस सीता का परत्याक करते हैं उस समय का बढ़न है इसमय और सीता का परत्याक करते हैं तो भी बताते हैं कि ये जो सीता है वो है मेरे घर की लच्छमी है और वो है प्रिय पतनी है प्रही गिरहनी है और जो मेरे हिर्दे पर लेट करके जो नीद को प्राप्त करती है उसको मैं अपने सरीर से छुड़ा करके जंगली जानवरों के लिए भोजन के रूप में फैक रहा हूं अब देख सीता के त्याक का बंदन करते हुए कहते हैं अब संदरव आप जानते हैं मैं लिखा चुक हूं अब बिसेश जब लिखेंगे तो देखिए आप बिसेश में जो पहला बिंदू लिखेंगे विध्यारतियो तो बिसेश का पहला बिंदू है आप लिखेंगे इस पद्ध में प्रहरसिनी छंद है, इसको रेखांकित कर देंगे, ये नमबर एक हो गया, नमबर दो लिखेंगे आप, इस पद्ध में उपमा अलंकार है, इसको भी रेखांकित कर देंगे, फिर देखिए, ब्याकर्ण टिप नहीं लिख सकते हैं आप, ब्याकर्ण में क्या लिखेंगे, ब्याकर्ण टिप नहीं विद्यारती हो, जैसे आप पहला लिखेंगे, जात, आप लिख देंगे, जन्धातु तप्रत्य, फिर है, आप लिख लेंगे, उन्मुच, आप लिखेंगे, उत उपसर्ग, मुच धातु, और लिख प्रत्य, इसके बाद तीसा लिखेंगे, विद्यारती हो, छिपामी, आप लिखेंगे, छिप धातु, लट लकार, प्रत्थम पुरुष, एक बचन, उत्तम पुरुष है, विद्यारती हो, उत्तम पुरुष, एक बचन, चोथा लिख देंगे, आप, निपत्य, आप लिखेंगे, नि उपसर्ग, पत्धातु, प्लस लिप प्रत्य, और भी है, इसमें विद्यारती हो, आप इसमें, देखिए, यहां से, बिश्रमबात, प्लस उरसी, ऐसे ही, ग्रहा से है, ग्रहा सब्द है, सश्टी एक बचन हो जाएगा, इस प्रकार से और भी व्याकन टिपनी लिख सकते हैं, आप इसका एक स्क्रीन सॉट ले लें, देखिए विद्यारती हो, यह हमारा प्रत्थम अंक का बीस्वाइश लोग है, क्या कहते हैं, काम बढ़न कर रहे हैं सीता का, तो क्या कहते हैं, देखिए, प्रतनों, प्रतनों कहते हैं, बहुत कम, अर्था सूच्म, बिरल ही है, जो बिरल हैं, यानि बिखरे हुए हैं, प्रांत उन्मीलन मनोहर कुंतलई है प्रांत माने कपोलों पर किनारों पर उन्मीलन माने लटकते हुए कुंतलई है केसों के द्वारा क्या खा परतनों सोचमू प्रतनों का अर्थ होता है सोचमू बिरल माने बिघन यानि जो सगन नहीं है प्रांत उन्मीलन प्रांत भाग प पर लटकते हुए मनोहर कुंतलई है मन को जो हरने वाले हैं ऐसे कुंतलों के द्वारा ऐसे बालों के द्वारा दसन मुकलई है यानि दसन यानि जो दंत पंक्ति है उसकी द्वारा मुगधा लोकम सिसुद्धति मुखम के मुगधा लोकम सिसुद्धति मुखम के जो मुगध और ललत यह जोत्सना प्रायाईर अकृतिम बिब्रमय, यानि जिन में कोई बना बटी नहीं पननाई है, ऐसे बिब्रमौं की द्वारा अकृत मधुरमय अम्मा नाम मेक उतुलम अंग कह यहां, कि इस प्रकार से हुए मेरे और मेरी जो माताएं हैं उनके अंदर कौतुहल को उत्पन करते हैं क्या बताया इसमें कि देखे क्या कहा कि प्रतनु विरलयय प्रांतों मीलत कुंतलयय कि जो अत्यम्त सूच में तथा विरल हैं ऐसे प्रांत भागों अर्थात कपोलों पर यानि गालों पर लहराते हुए सुन्दर केसों से और फिर क्या कहा दसन मुकुलयय मुगधा लोकम से सुर्दति मुकम की दसन कहते हैं दात और दात भी कैसे मुकुलयय जैसे कली होती है फूल की उसके समान जिसके दात थे ऐसे दातों से जो कलीयों के समान दात से उनसे मुकधा यानि जो सुन्दर थी ऐसी लोकं को बोले भाले मुख को ढारण करती हुई जो सिसु अवस्था वाली था और ललता ही योत्ति यी जो स्वाभावेक बिलास होते हैं यानि अत्यांत जो अच्छे होते हैं ललत होते हैं ऐसे जोसना कहते हैं जो चंद्रमा की चांदनी होती है उस चंद्रमा की चांदनी को धारन करते हुई प्रा रही है अक्रतिम बेभ्रमाईया यानि जो स्वाभाविक बिलास थे यानि क्रत्रम नहीं थे उन्हें कोई भी बनावटी पन नहीं था ऐसे उन बिलासों के द्वारा अक्रत मधुराईया अंबानाम बे कोटुहल मंग कहिया कि अक्रत यानि जिसमें नहीं किया गया था स्वाभाविक बिलास थे और चोटे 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 युक्त कमनी ये चोटे चोटे अंगों से मेरे तथा माताओं के कुतुहल को उत्पन करती थी क्या कहा कि छोटे छोटे अंगों से मेरे अंबानाम अकरत मानिक करती थी अंग कई अपने अंगों से कुतुहल को मे और अंबानाम मेरे और मेरी माताओं के अंदर कुतुहल को उत्पन करती थी इस सीता का बर्णन किया गया है कि जो सीता है वह सीता किस प्रकार से है तो अब देखिए जब आप इसको पढ़ेंगे तो क्या कहते हैं ये बर्ण किनेंगे आप देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चौदे, पंदे, सोले, सत्य, यानि जब आप बिस इस लिखेंगे विध्यारति इसमें तो बिस में इसमें लिख देंगे इस पद्य में हरिनी छंद है दूसरा लिखेंगे इस पद्य में लुप्तो पमा अलंकार है लुप्तो मा अलंकार है और इसमें हरिनी छंद है विध्यातियों अब देखिए समुच्च अलंकार भी है लुप्तो पमा अलंकार भी है तो अब इसकी जब ब्याकर्ण टिपनी देखेंगे तो देखिए ब्याकर्ण टिपनी है स्कूर एक अंकित कर देंगे हो जाएगा और ब्याकर्ण टिपनी में देखिए पहला लिख लेते हैं हम द द द ती तो आप लिखेंगे द धा धातो प्लस सत्री प्लस गीप प्रत्य फिर है देखिए दूसरा व्याकर्ण टिपनी में और क्राथ आप लिखेंगे ता आप लिखेंगे ता सेसूर ददती आप लिखेंगे सेसूर प्लस दधती आप लिखेंगे विसर्ग संधी फिर उसके बाद तीसरा है विद्यारतियो कुंतल आई है आप लिखेंगे कुंतल सब्द है त्रतिया बहुबचन हेरा आप तीसरा लिखेंगे विद्यारतियो प्रांतो न मेलन प्रांत लस न मेलन गोण संधी ठीक है विद्यारतियो इस प्रकार से क्या है कि आपकी ब्याख्या फून हो जाएगी आज के इस लेक्चर में हम ये दो ही स्लोक पढ़ेंगे ये वे स्लोक हैं विद्यारतियो जो परिच्छाओं की दृष्टी से अत्यंत महत्मून है तो आप इनकी ब्याख्याओं को कर लें और ब्याख्या जब आप कर लेंगे तो फिर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी परिच्छा में बाकी जो दो पुस्तक और होती हैं उनको करा चुकाओं में और अरस्तू का ब्रेचन सिद्दांत और क्रोंचे का अभी व्यक्तिवाद ये परिच्छा में आने के महत्मून श्चांस है तो आप अच्छी तरह स्तयारी कर लें आज के इस लेक्टर में इतना ही जयन जयवारत